Hello guys, welcome back to Vishesh classes. So जो आज हम टॉपिक करेंगे वो है रिवीजन करेंगे Higher Education की, जो Most Expected mcqs हैं, जो चांसेस हैं आने के, क्योंकि Higher Education Ancient India पे बहुत पूछा जा रहा है और, अ, जो भी आपके एजुकेशन से रिलेटेड हैं तो नॉर्मल क्वेश्चंस बहुत मतलब डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं, आपको सिर्फ कंसेप्ट करना है। तो Higher Education मैं ऑलरेडी, अ, ऑलमोस्ट कंप्लीट करा चुकी हूँ, सिर्फ पॉलिटी को छोड़ के। तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो मेरा, अ, लेक्चर्स वो देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर यहाँ पे आई कार्ड पे भी आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। Which of the following universities was famous for its specialised training on the subject of tantric Buddhism? तो इसने पूछा है कि कौन सी यूनिवर्सिटी ऐसी है जो फेमस है, वो किस में देती है, स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग देती है, किस सब्जेक्ट में, तांत्रिक बुद्धिज़्म में, ठीक है। तो इसका जो, अ, आंसर आपको जो यूनिवर्सिटीज़ में दिया हुआ है वो क्या है, नालंदा, विक्रमशिला, जा-, जगद्दला और मिथिला, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो है विक्रमशिला, ठीक है। विक्रमशिला बहुत फेमस रही है अपने टाइम पे तांत्रिक बुद्धिज़्म को लेके, ठीक है। तो इसका आंसर विक्रमशिला, ठीक है। Three universities were established in Calcutta, Bombay and Madras in 1857 as a result of. देखो, अम, एजुकेशन बिफोर कमीशन में ये आता है, वो भी मैं ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ, ठीक है। मतलब वहाँ पे आपको सभी कमीशंस बता चुकी हूँ, तो किसने क्या प्रपोज किया था। तो अभी ये पूछ रहे हैं कि तीन यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो एस्टेब्लिश हुई थी कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में इन 1857। तो किसने वो रिपोर्ट दी थी कि जिसके, जिसके बेस पे ये एस्टेब्लिश हुई? Wood's dispatch, Macaulay minutes, oriental approach और ऑल ऑफ द अबव। तो जो इसका आंसर है वो है वुड्स डिस्पैच। उन्होंने क्या दिया था, उन्होंने ये, अ, दिया था कि हम, उन, प्रपोज किया था कि हमें जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो इन तीन रीजन्स में अपने, अ, लानी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है the name of the plan to increase enrolment in higher education institutions is, कि ऐसा कौन सा है, RUSA, Sarva Shiksha Abhiyan, both A and B, none of the above, कि ऐसा कौन सा प्लान है जो इनरोलमेंट इंक्रीज़ करने के लिए Higher Education इंस्टीट्यूट्स में लाया गया है, ठीक है। तो RUSA इट्स, अ, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, RUSA, Sarva Shiksha Abhiyan, both A and B, none of the above. तो इसका आंसर है RUSA, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। ये मैं ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ, इसका पूरा डिस्क्रिप्शन आपको, अम, ल-, अ, इसमें मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है। आप उस वहाँ जाके उस लिंक को देख सकते हैं, मैंने वहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो अभी बेसिकली जो राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान का पर्पज़ था वो यही था कि जो हम अब इनरोलमेंट है अपनी Higher Education इंस्टीट्यूट्स में उनको बढ़ाएँ, ठीक है। क्योंकि देखो क्या होता है कि कई बच्चे क्या होते हैं कि रीज़न की वजह से, मतलब रीज़न मतलब कि एरिया की वजह से, ठीक है, या बायसनेस की, मतलब कि कुछ लड़कियों को पढ़ाया नहीं जाता या फिर कुछ और भी। पर जो राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान लाया गया था वो इसलिए लाया था कि हमें क्या करना है, जो Higher Education इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें इनरोलमेंट को बढ़ाना है, ठीक है।
तो A is the right answer. Which of the following commission's report is titled as Education and National Development Report? किसकी कमीशन रिपोर्ट को Educational and National Development Report भी बोला गया था? Radhakrishnan commission, Kothari commission, Mudaliar commission और नन। तो आंसर है कोठारी कमीशन। कोठारी कमीशन अपने टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट कमीशन रही थी, ये After Independence में है, ठीक है। तो ये सारी कमीशन After Independence थी, पर जो मेन फोकस था वो कोठारी कमीशन, मतलब इन्होंने बहुत अच्छी रिपोर्ट दी थी जिस पे बहुत सारी चीज़ें फोकस भी की गई, तो वो भी पूरा आ, मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है एजुकेशन After Independence में, तो वो ज़रूर देखना। बट यहाँ पे क्या था कि इसका दूसरा नाम पूछा है कि जिसको क्या बोला था, कोठारी कमीशन तो है ही, साथ में इसको बोला गया था education and national development report. और ये कमीशन सेटअप हुआ था 14 जुलाई 1964 को under the chairmanship of Daulat Singh Kothari, जो चेयरमैन थे ugc के, ठीक है। और इसको क्या बोला गया, education and national development report भी, ठीक है। The first committee to be constituted after independence by government of India on women's education was, कि जो फर्स्ट कमेटी थी जो इंडिया After Independence कॉन्स्टिट्यूट हुई थी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने की थी वुमेन एजुकेशन पे, मतलब महिलाओं की एजुकेशन, वो महिलाओं की शिक्षा शिक्षा के लिए, वो कौन सी थी? Doctor Radhakrishnan, the Mudaliar, the Shri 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 Paksha commission, doctor Durgabai Deshmukh committee. तो इसका आंसर है डी, दुर्गाबाई देशमुख कमेटी, जो फर्स्ट कमेटी थी आफ्टर, जिन्होंने फोकस किया कि वुमेन के वुमेन के एजुकेशन पे भी हमें फोकस करना चाहिए। वो फर्स्ट चेयरमैन थी national cancer council on women education की, जो गवर्नमेंट ने एस्टेब्लिश किया था 1958 में। और 1959 में उन्होंने कमेटी, इस कमेटी ने रिप्रेजेंट किया कि जो सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट है वो लड़कियों की पढ़ाई को प्रायोरिटी देना शुरू करें, ठीक है। तो D is the right answer, Durgabai Deshmukh committee. The first open university in India was, first open university, देखो ये पूछ लेते हैं कि फर्स्ट ओपन यूनिवर्सिटी कौन सी थी या फिर फर्स्ट यूनिवर्सिटी कौन सी एस्टेब्लिश हुई थी, तो ये मतलब ये चीज़ें आप ज़रूर करके जाना, कई बार ये फर्स्ट सेकंड ऐसे पूछ लेते हैं। तो फर्स्ट ओपन यूनिवर्सिटी इंडिया में कौन सी है थी? Andhra Pradesh open university, Indira Gandhi national open university, Delhi university, none of the above. तो इसका आंसर है Andhra Pradesh open university. Which of the following known as Calcutta university commission, किस इसमें से किस कमीशन को कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन भी बोला जाता है? Sadler commission, Kothari commission, Hunter commission, Wood dispatch. तो इसका आंसर है सैडलर कमीशन। क्यों ये पॉपुलर है कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन के लिए? और इन्होंने क्या रिकमेंड किया था कि जो इंटरमीडिएट एजुकेशन है उसको डिग्री कॉलेज से अलग कर देना चाहिए और एक स्पेशल सिलेक्शन होना चाहिए सिलेक्शन ऑफ टीचर्स के लिए, ताकि टीचर्स का मतलब जैसे एग्जाम एग्जाम होते हैं टीचर्स के लिए, तो इन्होंने ये प्रपोज किया था, ठीक है। तो that is Sadler commission. The medium of instruction in Buddhist education has been Sanskrit, Pali, Hindu, Urdu. देखो वैदिक एजुकेशन में कौन सी थी? संस्कृत मानी गई थी। बुद्धिस्ट बुद्धिस्ट एजुकेशन में वैसे उनकी जो सारी टीचिंग थी वो ओरल थी, ठीक है, पर उनके जो लिटरेचर्स लिखे गए हैं वो पाली में लिखे गए हैं। तो हम मानते हैं कि जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है बुद्धिस्ट एजुकेशन का वो किस में रहा था, लैंग्वेज कौन सी यूज़ होती थी? Pali. Second, which of the following is true about RUSA, मतलब राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान RUSA.
RUSA is centrally sponsored scheme launched in 2013. The aim of RUSA was to increase enrollment in higher education by 30%. RUSA primarily provides strategic funding to eligible state higher education institutions, all of the above. तो दिस इज़ ट्रू, मतलब ऑल ऑफ द अबव सारे सही हैं। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जो 2013 में लॉन्च हुई। इसका एम था इनरोलमेंट को इंक्रीज़ करना बाय थर्टी परसेंट और ये प्राइमरीली अभी क्या कर रही है, स्ट्रेटेजिक फंडिंग दे फंडिंग दे रही है जो स्टेट Higher Education इंस्टीट्यूशन है जो एलिजिबल हैं इसके क्राइटेरिया से, ठीक है। तो all of the above is the right answer. और इसके बारे में अगर आपको पूरा पढ़ना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और यहाँ पे ऊपर आपको I card पे भी दिख जाएगा। Important topics of higher education में मैंने इसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। नेक्स्ट मैच स्वयं प्रभा, देखो ये डिजिटल इनिशिएटिव से क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट है। डिजिटल इनिशिएटिव भी मैं करा चुकी हूँ, दो लेक्चर हैं और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अलग हैं, ठीक है। तो आप वो ज़रूर देखिएगा, वहाँ से आपकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी और उसके ऊपर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अलग से और भी हैं, तो वहाँ पे डिजिटल इनिशिएटिव का आपका सारा, सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखते हैं क्या दिया हुआ है। एक स्वयं प्रभा है, एक Gyan global institute of academic network, Gyanvani, Gyan Darshan और ज्ञान धारा, ठीक है। ऑप्शन दिए हुए हैं F M radio network, internet audio counselling service, free D T H channel for free education, talent pool of scientist and entrepreneurs for engagement with higher Indian higher education system, education television channel, ठीक है। तो देखो जो इसका आंसर है वो है सी। स्वयं प्रभा हमारे पास क्या है, एक फ्री डी टी एच चैनल है, ठीक है। Gyan global institute of academic network आपके पास क्या है, जहाँ पे साइंटिस्ट और एंटरप्रेन्योर्स आते हैं ताकि हम अपनी इंडियन Higher Education को और अच्छे से बढ़ा सकें। एक एकेडमिक नेटवर्क मतलब कि एक इंस्टीट्यूट है जहाँ पे ये सब चीज़ें हो, मतलब साइंटिस्ट और एंटरप्रेन्योर साथ में मिलते हैं, ठीक है। वो किसके लिए, ताकि हम अपनी इंडियन Higher Education को और अच्छा कर सकें। ज्ञानवाणी इतनी बार आ चुका है, वाणी वाणी मतलब F M radio network, this is a trick. और दर्शन, दर्शन मतलब चैनल, तो education television channel, that is fifth. और ज्ञान धारा क्या है, एक इंटरनेट ऑडियो काउंसलिंग सर्विस है जहाँ पे लोग, जहाँ पे जो बच्चे हैं वो क्या करते हैं, टीचर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। तो C is the right answer. बहुत ईजी था, मतलब ये डिजिटल इनिशिएटिव बहुत ईजी है। देखो बेसिकली डिजिटल इनिशिएटिव का पर्पज़ ही क्या था कि जो जो बच्चे पहुंच नहीं पा रहे हैं या फिर लड़कियों को जिनको एजुकेशन अच्छे से मतलब घर से बाहर नहीं निकलने देना है, तो बेसिकली ये सब पर्पज़ था ताकि सबके बीच में इक्विटी आए, ठीक है। तो डिजिटल इनिशिएटिव पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे Higher Education के। अभी मैं और भी सीरीज़ इसमें लेके आऊँगी, कंटिन्यू रहेगी ये सीरीज़, ठीक है। तो इसके अलावा मैं अभी आईसीटी का कंप्लीट करा चुकी हूँ, Logical Resoning ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है, उसका एक लेक्चर रहता है इंडक्टिव डिडक्टिव का, जो मैं बहुत जल्दी ही लेके आऊँगी।
तो और पॉलिसीज़ पे भी रहता है। तो आप लेकिन जो और भी मैंने वीडियोस डाली हैं पीपल एंड एनवायरनमेंट पे, Higher Education पे, आईसीटी पे, Logical Resoning पे, और ugc net के प्रीवियस ईयर पेपर भी हैं जो हिंदी और इंग्लिश में मैंने डिस्कस किए हैं दोनों लैंग्वेज में, तो आप वो भी देख सकते हैं ताकि आपकी रिवीजन अच्छे से हो जाए, ठीक है। और अपनी, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe my channel. मैं ऐसे ही प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन लेते आऊँगी और आपको एक्सप्लेनेशन के साथ समझाऊँगी भी, ठीक है। पर यह है कि आप उससे पहले खुद ट्राई करें ताकि आपको पता भी लग जाए कि आपकी कितनी रिवीजन हुई है। और फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जो कि लिंक दिया हुआ है Telegram चैनल का, और आप हमारे Facebook पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं ताकि आप ये नोट्स और ये नोट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, Telegram चैनल पे भी और Facebook पे भी, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.